हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंशीधर, RND Digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमारे इस linkedin सीरीज में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि linkedin में इवेंट कैसे क्रिएट करें। आपने बिल्कुल सही सुना, एक सक्सेसफुल इवेंट क्रिएट करने के लिए क्या-क्या चीजों का ध्यान देना पड़ता है, कितने टाइम पहले इवेंट करना, क्रिएट करना पड़ता है, उसका क्रिएटिव कैसे होता है, उसका डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं, ये सारे चीजें मैं बताऊंगा आपको। events में कैसे रिसर्च करना है, ये सारे चीजें बताऊंगा। यानी सक्सेसफुल इवेंट क्रिएट करने के लिए जो टिप्स एंड ट्रिक्स है और प्रैक्टिकल स्टेप करके मैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे बताऊंगा। आपको बने रहना होगा मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक, तभी जाके आप सीख पाएंगे एक प्रैक्टिकल events linkedin में कैसे क्रिएट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। हाँ फ्रेंड्स, कंप्यूटर स्क्रीन पे जाने से पहले आपको एक चीज बता दूं, आप में से बहुत सारे लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं। आपको रिक्वेस्ट है, अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, डिजिटल मीडिया मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, आप प्लीज RND Digital का आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे सोशल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड, डिजिटल मीडिया के रिलेटेड कंप्लीट टेक्निकल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे, बेल आइकन नहीं दबाएंगे, तो बहुत सारे नोटिफिकेशन आप मिस करेंगे फ्रेंड्स। तो मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना। चलिए फ्रेंड्स, मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे
फ्रेंड्स, आपको आपके linkedin प्रोफाइल पे आ जाना है। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं ऑलरेडी जो मेरे स्क्रीन में हूँ, मैं मेरे linkedin प्रोफाइल पे हूँ। अभी linkedin प्रोफाइल पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ देखिए लेफ्ट साइड में नीचे, जैसे कि ये हम मेरे प्रोफाइल है, लेफ्ट साइड में नीचे जाएंगे, अगर आपके मल्टीपल बिजनेस पेज होंगे ये दिखेंगे, फिर रिसेंट है, फिर ग्रुप है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है events, आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है events. सो ये जो events लिखा हुआ है, सो events पे प्लस सिंबल है, आपको करना है क्रिएट एन इवेंट, यानी प्लस पे क्लिक करेंगे तो आप इवेंट क्रिएट करने का प्रोसेस शुरू होगा। तो क्रिएट एन इवेंट पे हम क्लिक करते हैं। सो क्रिएट एन इवेंट पे जैसे हमने क्लिक किया, आप देख सकते हैं सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पे अपलोड कवर इमेज यहाँ लिखा हुआ है। सो आपको आपके इवेंट के रिलेटेड एक इमेज आपको क्रिएट करने हैं, जिसमें यहाँ पे जो गाइडलाइंस है, जो मिनिमम विड्थ जो है वो 480 पिक्सल यानी 16:9 का रेशियो है, ये रिकमेंडेड है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे कवर इमेज आपको डालना पड़ेगा। हालांकि कवर इमेज नहीं भी डालेंगे तो क्रिएट हो जाएगा, लेकिन कवर इमेज डालना बहुत जरूरी है, तभी जाकर आपका इवेंट सक्सेस होगा, यानी बहुत अच्छे आपको रिजल्ट आएंगे। सो उसके बाद आते हैं ऑर्गेनाइजर। अभी जैसे कि ये मेरा इंडिविजुअल नाम है, और मान लीजिए कि आपके कोई कंपनी भी है, आपके बिजनेस प्रोफाइल भी है, तो यहाँ आप चेक कर सकते हैं कि आप, आप इंडिविजुअली इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, या जैसे कि मैं यहाँ क्लिक करूंगा, ये देखिए मैंने जैसे ही क्लिक किया, मान लीजिए कि मेरा RND Digital हमारा कंपनी है, तो यहाँ पे मैंने RND Digital सिलेक्ट किया। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि आप खुद इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या आपके कुछ दूसरे कंपनियां हैं वो कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इवेंट टाइप्स, तो इवेंट टाइप किस टाइप के है आपके, आप ऑनलाइन इवेंट करने वाले हैं जूम में या फिर linkedin के लाइव प्लेटफॉर्म के थ्रू में या फिर दूसरे कोई प्लेटफॉर्म के थ्रू में ऑनलाइन आप करने करने वाले हैं या फिर इन पर्सन आप करने वाले हैं। सो वो आपको डिसाइड करना है। तो मान लीजिए कि ऑनलाइन, जैसे कि आजकल बहुत सारे ऑनलाइन events हो रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे ऑनलाइन सिलेक्ट किया। उसके बाद आता है events के फॉर्मेट, यानी आपका इवेंट का फॉर्मेट क्या है। यहाँ देखिए इवेंट का फॉर्मेट जो है लिखा हुआ है, इवेंट जो है linkedin लाइव है, दूसरा लिखा है एक्सटर्नल इवेंट लिंक है। अगर आप मान लीजिए कि जूम या फिर कोई दूसरे वीडियो प्लेटफॉर्म के माध्यम से करेंगे, सो जैसे जूम हुआ या गूगल मीट हुआ, सो उस आप यहाँ पे एक्सटर्नल लिंक, इवेंट लिंक आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आप linkedin लाइव पे करेंगे तो linkedin लाइव। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ कि एक्सटर्नल लिंक्स, तो एक्सटर्नल लिंक पे हमने क्लिक किए। उसके बाद हमें यहाँ इवेंट नेम लिखना है। इवेंट नेम लिखने से पहले यहाँ देखिए आप देख सकते हैं कि 75 कैरेक्टर्स का लिमिट है। तो यहाँ पे आप इवेंट नेम लिख सकते हैं कि आपका इवेंट किसके रिलेटेड है। अभी मान लीजिए कि आपका इवेंट जो है, एग्जाम्पल में मेरा इवेंट नेम हमने यहाँ लिखा हुआ है monetize your content effectively. So यहाँ पे मान लीजिए कि मैं मेरा इवेंट नेम जो है monetize your content effectively mention किया है। आप लीड जनरेशन के लिए या आपके जो भी इवेंट है, सो वो यहाँ पे आपका इवेंट नेम आप मेंशन कर सकते हैं। अगेन ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये इवेंट नेम में आपका हुक स्टेटमेंट डेफिनेटली होना चाहिए, तभी जाके वो इम्पैक्टफुल होगा। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं मेरे टाइम जोन ऑटोमेटिक सिलेक्ट हुआ है, लेकिन अगर आप चाहेंगे कि नहीं आपका टाइम जोन डिफरेंट है, मान लीजिए कि आप पाकिस्तान से है, बांग्लादेश से है या कोई भी दूसरे कंट्रीज से है या यूएस से है, तो यहाँ पे आप आपके हिसाब से अपना टाइम जोन जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इवेंट का स्टार्ट डेट और स्टार्ट टाइम। अगर आपका इवेंट का स्टार्ट डेट यहाँ पे डालना डेफिनेटली जरूरी है। मान लीजिए कि आज थर्ड है, मैं यहाँ पे इवेंट का स्टार्ट डेट जो है यहाँ पे मैं डालता हूँ फिफ्टींथ। सो हमेशा आपको एक मैं सुझाव दूंगा, जब भी आप इवेंट क्रिएट करते हैं ना, कम से कम टेन फिफ्टीन डेज पहले क्रिएट करिए, तभी जाके बहुत सारे अटेंडेंट आपको मिलेंगे और लोगों को टाइम मिलेगा आपके इवेंट में रजिस्टर करने के लिए। बहुत सारे लोग यहाँ पे मिस्टेक क्या करते हैं, इवेंट से दो दिन पहले क्रिएट करते हैं, तीन दिन पहले क्रिएट करते हैं, इवेंट से एक दिन पहले क्रिएट करते हैं। इस केस में चांसेस है कि आपको सक्सेस ज्यादा ना मिले। So ten fifteen days is a good time आपको इवेंट क्रिएट करने के लिए। तो इवेंट का डेट हमने सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे आप टाइम सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे आप टाइम सिलेक्ट कर सकते हो इवेंट का। उसके बाद आप यहाँ पे इवेंट का एक्स्ट्रा इवेंट का एक्सटर्नल लिंक दे सकते हो, जैसे कि मैंने हमने यहाँ सिलेक्ट किए हैं events का मतलब एक्सटर्नल इवेंट लिंक, तो अगर वो होगा तो ये आएगा। तो आप इवेंट का एक्सटर्नल लिंक दे सकते हो। मान लीजिए कि आपका जूम का लिंक होगा या फिर टीम का लिंक होगा या फिर गूगल मीट का लिंक होगा, तो यहाँ पे आप एक्सटर्नल लिंक दे सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कि मैं एक आपको डे-, जो डेमो लिंक है यहाँ पे डाल देता हूँ। सो ये मान लीजिए कि ये जूम का लिंक है, मैंने यहाँ डाल दिया, तो इवेंट का लिंक हमने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन, अब ये डिस्क्रिप्शन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी जो पार्टिसिपेंट आपके इवेंट में रजिस्टर्ड करेंगे सो वो क्यों रजिस्टर करेंगे, मतलब यहाँ आप लिख सकते हैं कि आपका स्पीकर कौन है, इस इवेंट में आप क्या-क्या कवर करने वाले हैं, इस इवेंट में उनको क्या बेनिफिट मिलेगा, यानी आप क्या बर्निंग प्रॉब्लम आप सॉल्व कर रहे हैं। सो इस टाइप के डिटेल्स चीज आप लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहेंगे तो यहाँ पे आप कुछ लिंक भी दे सकते हैं, दूसरे लिंक भी आप दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए 5000 कैरेक्टर्स का लिमिट है, तो बहुत कुछ यहाँ पे लिख सकते हैं। To the point, clear cut, precise, burning problem solve कर रहे हैं, हुक स्टेटमेंट, ये सारी चीजें यहाँ पे डेफिनेटली आपको देना चाहिए। उसके बाद हम आते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं स्पीकर के बारे में लिखा हुआ है। सो, अगर आपके events जो, जो आपके स्पीकर है यहाँ linkedin में है तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल मैं सर्च करके आपको दिखाता हूँ, से मैं किसी भी नाम एक सर्च कर रहा हूँ, ये देखिए मैं जैसे ही सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप इस टाइप का आप सर्च कर सकते हैं। ये भी मान लीजिए कि मैं ऐसे सर्च किया, ये देखिए। सो, आप इस टाइप के आपके जो स्पीकर होंगे यहाँ पे, अगर आपके मल्टीपल स्पीकर होंगे तो यहाँ पे मल्टीपल स्पीकर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हो गया स्पीकर कैसे ऐड करने हैं। उसके बाद जो है ना फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका इवेंट क्रिएट का जो प्रोसेस है, यहाँ पे दो चीज आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पे LinkedIn इवेंट पॉलिसी जो है ये आपको इसको रीड डेफिनेटली कर लेना है। बहुत सारे लोग नहीं करते हैं, लेकिन मैं रेकमेंड करूंगा कि एक बार आप इवेंट क्रिएट करने से पहले ये देखिए इस टाइप के ओपन इन न्यू टैब करके इसका events का जो टर्म है और वो सारे आप डिटेल्स में पढ़ लीजिए। उसके बाद आप देखिए most of the LinkedIn events, LinkedIn event के बारे में अगर और डिटेल्स ज्यादा आपको जानना है तो लर्न मोर पे भी आप क्लिक करके इसको पढ़ सकते हैं। अभी यहाँ पे हमने मोटा मोटी इवेंट क्रिएट कर लिए, उसके बाद आपको कर देना है यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक। सो नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप आपके events के बारे में थोड़ा सा डिटेल लिख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ हमारा इवेंट क्रिएट हो गया, देखिए डेट दिखा रहा है वेडनेसडे जून फिफ्टींथ और 2022 9 AM to 10 AM, ये events का डेट दिखा रहा है, मोनेटाइज योर कंटेंट दिखा रहा है, इवेंट बाय जेना बंशीधर दिखा रहा है, ऑनलाइन है। और यहाँ पे अभी आप आपके events के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स लिख सकते हैं। जैसे हम मान लीजिए कि हम linkedin में कुछ भी पोस्ट करते हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिटेल मेंशन कर देता हूँ। जैसे देखिए कि monetize your content effectively, ये सारे चीजें। और यहाँ पे आप अगर हैशटैग वगैरह ऐड करना चाहेंगे तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। करने के बाद आपको करना होगा पोस्ट, तो आपका इवेंट क्रिएट हो गया। अब ये मुझे पोस्ट नहीं करना है क्योंकि ये तो मैं आपको डेमो के लिए सिखा रहा था, तो यहाँ आपको कर देना है पोस्ट। अब मैं आपको जो बोनस टिप्स है ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आपका events जो है वो दिखता कैसे है, मतलब जब आप इवेंट क्रिएट करेंगे वो दिखता कैसे है। ये एक देखिए, ये एक रियल एग्जाम्पल है, आपको आपका इवेंट जो है दिखता कैसे है। देखिए मैं आपको सबसे पहले जो आपको बता रहा था कि आपको आपका इवेंट का कवर इमेज आपको 16 बाई 9 रेशियो में आपको क्रिएट करना होगा। ये एक इवेंट का एग्जाम्पल देखिए, ये है कवर इमेज। इस कवर इमेज में देखिए किस टाइप की चीजें लिखा हुआ है। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि जब आप इवेंट क्रिएट करते हैं, अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं या आपको इवेंट क्रिएशन के बारे में बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं है, तो आप events का जो है ना, आप क्या कर सकते हैं, events के बारे में रिसर्च कर सकते हैं कि आपके टाइप का दूसरा कौन इवेंट क्रिएट कर रहा है या किया हुआ है, तो वहां से आप आइडिया ले सकते हैं, आइडिया लेके कर सकते हैं। तो वो आइडिया कैसे लेते हैं तो मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा। तो यहाँ आप समझ लीजिए कि यहाँ ये जो है आपका events का कवर पेज है। उसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नीचे यहाँ देखिए लिखा हुआ है events का जो हेडर है यहाँ लिखा हुआ है, इवेंट बाय लिखा हुआ है, और यहाँ पे इवेंट के डेट लिखा हुआ है, और यहाँ आप देख सकते हैं events का जो मीडियम है वो ऑनलाइन है, और यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है। और यहाँ आप चेक कर सकते हैं कि कितने लोग अभी इसमें अटेंड करेंगे, वो लोग ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हैं, तो इस टाइप की चीजें यहाँ पे दिया हुआ है। तो events एक्चुअली ऐसे दिखता है। उसके बाद देखिए जैसे मैं हम जब इवेंट क्रिएट कर रहे थे वहां जो आपको अबाउट मतलब आप डिस्क्रिप्शन आपके आपके बारे में लिखना था, वहां पे कैरेक्टर लिमिट्स था 5000। देखिए यहाँ पे कैसे इन्होंने डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखिए ये बहुत अच्छा लगा मुझे, ये देखिए कैसे हाईलाइट किया हुआ है। तो आप इस टाइप के हाईलाइट कर सकते हैं। और ये डिस्क्रिप्शन लिखते वक्त आपको ये जो व्हाइट स्पेस जो है ना, ये भी आपको ध्यान रखना है, यानी यहाँ पे आपको एकदम क्लमजी नहीं करना है, तो लोगों को लोग रीड नहीं करेंगे, थोड़ा सा व्हाइट स्पेस का आपको यहाँ ध्यान देना है। तो इस टाइप के प्रॉपरली आपको लिखना है। अभी यहाँ पे events में आप और एक चीज भी कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके जो पब्लिक है, ये देखिए कैसे यहाँ पे इन्होंने एक्सटर्नल लिंक दिया हुआ है रजिस्टर करने के लिए। जैसे आप पोस्ट करते हैं तो वहां पे आप, जैसे हमने यहाँ पे पोस्ट का यहाँ बताया, तो यहाँ पे जो है ना आप एक्सटर्नल लिंक भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आप मान लीजिए कि आप बिटली का कुछ लिंक डाल दिए, या फिर आपका कोई लैंडिंग पेज होगा उस लैंडिंग पेज का आप लिंक डाल दिए, या फिर गूगल फॉर्म का आपने लिंक डाल दिए, ताकि आप लोगों का जो डिटेल्स है उसको आप कैप्चर कर सको। तो यहाँ जो है ये देखिए इन्होंने लिंक डाला हुआ है। अभी इस लिंक को मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा। अभी लिंक पे मैं क्लिक करता हूँ, ये इनका काइंड ऑफ लैंडिंग पेज है, आप देख सकते हैं। देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया क्या लिखा आ गया, वेबिनार रजिस्ट्रेशन। देखिए webinar registration, again topic, description, highlights, ये सारी चीजें मेंशन है। उसके बाद देखिए पूरा फॉर्म है, Full name, last name, email address, मतलब यहाँ देखिए आप कंट्री, मतलब ये पूरा डिटेल्स वहां उनसे ले सकते हैं। फिर यहाँ पे I agree और लोग इस तरीके से यहाँ फिल करेंगे तो ये डिटेल्स आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये था आपको linkedin में इवेंट कैसे क्रिएट करना है। अब मैं आपको जैसे आपका आप जब इवेंट क्रिएट करेंगे तो उस टाइम पे आपको events के बारे में रिसर्च भी करना पड़ेगा। तो आप आपके events के बारे में रिसर्च कैसे करेंगे? मान लीजिए कि मैं पहले बार ही क्रिएट कर रहा हूँ, मुझे ज्यादा आइडिया नहीं है, तो रिसर्च करने के लिए बेस्ट तरीका है, देखिए आपको आपके linkedin में जाना है। यहाँ पे जो सर्च बॉक्स है ना फ्रेंड्स, ये सर्च बॉक्स में आपको आप जिस भी टॉपिक के लिए आप, अ, इवेंट करना चाहते हैं वो आप सर्च कर लेना। अभी मान लीजिए कि हम लीड जनरेशन के बारे में हम सर्च करना, मतलब इवेंट क्रिएट करना चाहते हैं, तो ये देखिए लीड जनरेशन मैंने सर्च किया। अभी लीड जनरेशन जैसे सर्च किया, यहाँ पे नीचे देखिए फिल्टर ऑप्शन है। ये फिल्टर ऑप्शन में आपको यहाँ पे जो लिखा है ना events, उस पे आपको क्लिक करना है। मैं क्लिक करता हूँ events. जैसे ही मैंने events पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं कितने सारे events यहाँ पे रिजल्ट्स देखिए 372 रिजल्ट्स दिखाई दिया। कितने सारे events ऑलरेडी स्केड्यूल है रिलेटेड टू लीड जनरेशन। अभी हम किसी एक को हम, अ, ओपन कर लेते हैं। अभी मान लीजिए कि इसको मैं ओपन इन न्यू टैब कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे जैसे ओपन इन न्यू टैब हमने किया, यहाँ क्या लिखा आ रहा है। पहले तो मुझे अच्छा कवर पे जैसे डिजाइन करते हैं, how to make customer come to you, lead generation, so versus demand generation. तो ये स्पीकर का भी फोटोग्राफ्स दे दिया, उनका नाम दे दिया। तो यहाँ से आपको आइडिया आ गया कि आपका कवर पेज कैसे बनाना है, हेडर कैसे लिखना है, वो आइडिया आ गया। यहाँ आप देखिए इन्होंने डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना है वो भी आइडिया आ गया। इन्होंने स्पीकर का डिटेल्स यहाँ दे दिया है, तो वो भी आइडिया आ गया। सो चलते हैं एक दूसरा एक रैंडम, ये देखिए मैंने दूसरा ओपन कर लेता हूँ। अगेन आपको डेफिनेटली रिसर्च करना है। देखिए social selling and marketing, so यहाँ देखिए इन्होंने बढ़िया, अ, अपना जो है ये क्रिएटिव डिजाइन किए हैं। उसके बाद अगेन सेम तरीका, बढ़िया हेडर्स है, ऑनलाइन इवेंट है, और अगेन यहाँ पर अबाउट लिखा हुआ है। देखिए अबाउट शॉर्ट एंड स्वीट है, लेकिन व्हाइट स्पेस का भी ध्यान रखा हुआ है, स्पीकर के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है। तो इस तरीके से आप, आप इवेंट क्रिएट करने से पहले रिसर्च भी कर सकते हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप रिसर्च जो है आप जरूर करिए। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके कोई फ्रेंड्स के काम के हैं तो प्लीज़ उनको शेयर भी करना। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपको मेरा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना।
और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि आप बेल आइकन दबाएंगे तभी जाके हमारे सारे नोटिफिकेशन जब भी कोई न्यू वीडियो पब्लिश हो आपको मिलते रहेंगे। तो friends please subscribe and support. इस टाइप के हमारे RND digital channel देखते रहिए। अगर आप फेसबुक सीखना चाहते हैं, अगर आप linkedin सीखना चाहते हैं या फिर Digital Marketing के टूल सीखना चाहते हैं, आप हमारे प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं, वो भी आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएंगे। बहुत सारे प्लेलिस्ट है, तो प्लीज़ हमारे एंड स्क्रीन चेक करिए और फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Thank you so much friends, thank you for watching, have a good day friend.